हाई फ्रेंड आज मैं बात करूंगा बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक की और मेरे दिल के भी काफी करीब है क्योंकि काफी 10 साल से मैं देख रहा हूं का अपने क्लिनिक पे काफी सारे बच्चे जो लड़के हैं बट वो लड़की बनना चाहते हैं और घरवाले काफी परिशा बिल्कुल ही नॉर्मल है इसमें कुछ भी उनकी गलती नहीं है देख फोर में इसको बोला करते थे जंडर आइडिंटिटी इसार्डर इसका मतलब है कि यह बिमारी माना जाता था इसार्डर जबकि देख फाइव जो की मेरे पास पढ़ी है यह नया एडिशन आया अगा अ कुछ जेंडर या लिंक को लेकर जिसमें वो पैदा हुआ है वो दूसरे लिंक का होना चाहता है इसका मतलब क्या हुआ जैसे हमने कहा कि हम बात करेंगे इसमें male to female की तो एक लड़का पैदा हुआ है और वो चाहता है कि काश मैं लड़की होता अब इसको समझने के लिए ह मैं कुछ दो-तिन शब्दों को समझने के जुरता है पहला शब्द है sexual identity sexual identity का मतलब है जब भी बच्चा पैदा होता है तो घरवालों को समझ आ जाती है कि यह लड़का है या लड़की क्योंकि उसके अंगों को देखके हम बता सकते हैं कि वह लड़का है या लड़की उसक उसके organs या secondary sexual और primary sexual organs को देखके ही समझता है कि वह लड़का है या लड़की बच्चे को यह अच्छी खासी समझ होती है तीन से पांच साल में बहुत जादा difference नहीं आता बट पांच से पंदरा साल की उमर में तो बहुत ही जादा फरक आ जाता है कि लड़का लड़कों की आता है और लड़की जो हैं वो लड़की कितना सूचती है उनकी games भी different होती है उनकी सोच भी different होती है उनका social behavior भी different होता है जो लड़के होते हैं हो जाता आम तौर पे जादा aggressive होते हैं और gangs बनाते हैं उसमेhrarchy होती है फीमिल होती है आघ कॉरिट एप कउस्जिश करती है तब भी बोलता है कि मुझे दर्द मर्द को दर्द नहीं होता जब कि दर्द तो हो रहा होता है तो अब हम बात करते हैं उन बच्चों की जो की हैं लड़के बट वो चाहते हैं कि वो लड़की बन जा है तो I'll go scientifically point by point पहला point आता है 6 महिने इसका मतलब है कि एक दिन या दो दिन की बात नहीं है 6 महिने गुजर चुके हैं और आप बच्चे के मुझे यही सुन रहे हैं कि वो है तो लड़का बट वो बोलता है लड़की की तरह ट्रीट करें ना कि लड़के की तरह उसका मन है कि इसको वो काम मिले करने के लिए जो लड़के करती हैं ना कि जो लड़के करते हैं दूसरा पॉइंट है क्रॉस ड्रेसिंग बच्चा चुप चुप के बिंदी लगाते हैं मेक अप करते हैं और बहुत बार तो ऐसा होता है घरवालों सो बुरी तरह से ब्लू और ब्लाक पिटते हैं और इसके बावजूद भी अपने अंदर की तरंग को रोक नहीं पाते हैं जैसे बच्चे जब क्लिनिक पर आते हैं तो बताते हैं कि उनसे रुका ही नहीं जाता जब वो छोटे थे तो उनका मन करता था काश वो भी अपनी बहन की ड्रेस पहने या अपनी मा की कोई साड़ पहने या किसी फंक्शन में जाएं तो उनका जो बेब बॉड़ी जेस्चर और पोस्च्रिंग होता है वह भी लड़कियों की तरह होता है तो घरवाले उनको काफी टोकते हैं स्कूल में बच्चे उनको बहुत ही जादा सपोर्ट और बहुत ही जादा प्यार की जरूत होत उसके बात होता है जब बच्चे make believe play या fantasy play होता है जैसे बच्चे तीन से पांट साल के होते हैं तो वह अपने दिमाग में भी खेलते हैं या बाद में इनसान सोचता है तो जब वह खेलते-खेलते भी सोचेंगे तो एक लड़का है उसके मन में ख्याल आएगा कि खाना कैस सब्सक्राइब करना नर्स कैसे खेलना है या स्कूल की टीचर कैसे बनना है तो फैमिन जेस्चर दूंगे और सोच भी वह लड़कीं वाली लड़कों वाली नहीं होगी अगला जो पॉइंट है जो से टॉइस सेलेक्शन पापा में बोलेंगे कि तुझे खिलोनों में क्या च या टेबल टैनिस मंगाना चीए या बेडविंटन मंगाना चीए या फिर इसको तल्वार अगरा केसाथ खेलना चीए देवाली दिशारा में होता है ना कि इस तरह की गेम खेलनी चीए जो कि लड़किया अकसर खेलती जैसे स्तापू खेलना, इलस्टिक खेलना, यह सारी अगला पॉंट आता है प्लेमेट्स आम तर पर जैसे कि मैंने आपको पताया कि 5-15 साल के जो बच्चे होते हैं वो लड़के लड़कों के साथ ही खेलते हैं और लड़की यहां पर लड़कें होंगे वो लड़की के साथ जाधा कमफटेबल होंगे और लड़किया में उनके साथ अपनी दिल की बात करने में ज्यादा कमफटेबल होंगी स्कूल टाइम में दो इन बच्चों को बहुत ही टीजिंग का सापना करना पड़ता है और टीचर्स भी कई बार नहीं समझ पाते हैं और कई बार जाने अंजाने में कुछ ऐसी चीज़े बोल देते हैं जो बच्चा बिल्कुल भी कमफटेबल फील नहीं करता और उपर से घरवाले भी यही बोल रहे होते हैं सब तरह से उनको यही मैसेज मिल रहा होता है काफी कंफूजन होती है आज से दस साल पहले तो काफी सारी दिक्कते थी पर अब क्योंकि शोशल मेडिया है फेस्बूक है बच्चों की सीक्रेट ग्रूप्स हैं तो वह समझतों चल्दी जाते हैं औär यह काफी है तो वह समझता है कि वह जो सही है और काफी हथ तक वह अपने जानकारी यह गठा करते है वैसे हैं गिल्स शांता हुरर refresh छासल जाते हैं समझते हैं कि यह भी बहुत ही जादा important है बहुत ही difficult different age है बच्चे की इसमें sexually भी change हो रहे हैं physically हो रहे है mentally भी change हो रहे है और खासकर जिस changes से normal teenager गुझता है उसको दिक्कत आती है यहां तो बच्चा दूसरे gender के teenagers को सोच रहा है तो उसको और भी जादा दिक्कत आती है अगला point है strong rejection of masculine activities मतलब जैसे लड़के से उमीद की जाएगी कि वह रात को कहीं भी चला जाएगा कुछ भी कर लेगा और वह थोड़ा bold होगा courageous होगा या उसको भारी समान उठाना चाहिए यह करना चाहिए वह करना चाहिए जो लड़कों से उमीद होती है लड़कियों से जो काम जादा पसंद करते है एकसर लड़के नहीं समझ पाते है उसके बाद आता है डिसलाइक of 1th sexual anotomy क्योंकि वह जब खासकर फुबरेटी के आती है 13-15 साल की जब उमर आती है, जब sexual development होती है, जब attraction होती है towards opposite sex, उस time तो बहुत ही ज़्यादा उनको पहली बार समझाने लगता है कि कई बार कि मैं हूं तो लड़का, और जब वो अपने mind में imagine करते हैं, क्योंकि sexual activity है, तो sexual sex की तरफ भी ध्यान जाएगा, तो वो अपने आपक बार को चूज करता है, तो वो sex के लिए partner को चूज करता है, male तो उसको बोलते है, यहां पर लड़का लड़का नहीं रहना चाहता है, लड़का लड़की बनना चाहता है, और लड़की बनके वो girlfriend बनाना चाहता है, तो यह काफी different है, कुछ में rarely में, homosexuality भी हो सकती है, but that is very very rare, gender identity disorder में, उसके बाद है, a strong desire to have for primary or secondary sexual characteristics, इसका मतलब उनका मन करता है कि काश, उनकी भी चेस जो है, वो females की तरह होती, वो बाकी females को देखने है, घर में मदर को, या अपनी बहन को, या अपनी किसी relative को, तो उनका मन करता है कि काश, उनकी body भी उस तरह से होती, वो भी उन इसको पहन सकते हैं, पहन पाती, बलकि उनका मन करता है, वो अपने आपको इस तरही लिंक में ही बात करना चाहते हैं, तो यह जो बच्चे हैं, बहुत ही प्यार की जूरा रहता है, अगर आपको doubt है, तो आप किसी specialist को दिखा सकते हैं, खासकर psychiatrist और psychologist को, या hormonal therapist, जो endocrinologist है brainwashed, plastic surgeons हैं, जो इसमें deal करते हैं, जो इसमें deal करते हैं, जो इसमें deal नहीं करते हैं, वो नहीं समझ पाएँगे, जो deal करते हैं, वो ही इसकी घहराई को समझ पाएँगे, वो बहुत ही ज्यादा important है, क्लिंट अऐसा होता है, जब घरवाले बोलते हैं के डौक साब आप दव वाला है जिनका मन बच्पन से लेके 10-15 साल हो गए है छे मिने का तो क्राइटीरिया है अक्सर जब क्लिनिक पे लोग आते हैं तो 17-18 साल 16 साल 26 साल 36 साल के होते हैं और वो काफी सालों से यह आलरडी जी रहे होते हैं तो एज़ डॉक्टर अब भुषा च्राइब जानकारी देने कि उनके लिए इंको यह इसू है और उनके पेरेंट्स को भी इसमें कोई गलती नहीं बगवान ने कह ली जे ने ले उनको बनाएं ही ऐसा है और हमारा फर्ज बनता है कि हम बच्चे के लिए क्या नहीं करते हैं उनकी पढ़ाई के लि ज़्यादा जूरूरत है, इसे जब भुच्छा प्रस्च आता है क्लास में तो रुदस को बड़ी तइय। तो आजब की धियर बढ़े की इसा कि skilledle तो आज भी डिबनने लिडिटि अगर आप उत्नी जरूरत नहीं होगी इसके अलावा आप comment below कर सकते हैं अगर आप कुछ जानना चाहते हैं आप चैनल को subscribe कर सकते हैं और bell icon को hit कर सकते हैं कि हमारे upload करते ही आपको videos मिल जाएं तो आज के लिए दोस्तों इतना ही बन्नेवाद